इंडियन टीवी नियूज देश का तेजी से बढ़ता नियूज नेटफर्क नमस्कार आप देख रहे हैं इंडियन टीवी नियूज आईए आपको ले चलते हैं आज की बड़ी खबर पर पुलिस ने लागों रुपे की लूट का किया खुलासा चार शातिर बदमाश चड़े पुलिस के हथे पुलिस अधिक शक निरच कुमार जादो ने लूट की घटना का खुलासा करते हुए बताया कि थाना कोतवाली शहर ने थाने में दी तहरीर में बताया की तड़के करीब साड़े तीन बदे उसके घर में अग्यात लोग घुसाए तता तमंचा दिखाकर उन लोगों ने घर की महलाओं के सोने चांदी के जेवरा वे 5,000 रुपे की नगदी लूट कर फरार हो गये तहरीत के आधार पर खाना कोतवाली शहर पर अग्यात में मुकदमा पंजिकृत किया गया पुलीस अधीक्षक निरच कुमार जादोन दुआरा घटना स्थल का निरिक्षन किया गया कता घटना के शीगर खुला से वे अभियोक्त की गिरफतारी के लिए तीन पुलीस टीमों का गठन किया गया घर में पंधक बना कर लूट करने का मामला पुलीस ने लूट कैश मोबाई जेवर किये बरामत पुलीस अधीक्षक बिजनौल पी वाइट इंडियन टीवी नूज मर अमिद चौधरी की रिपोर्ट गंभी धारा मुकर्में पंधित रहते हैं शावेज कुलेट लगभग 22 उकरमें पंधित रहते हैं यह अपस में सिदार भी है इनका एक संगिठित ग्रोव है यह आइसुलेटिट मकान की रिके करके उसमें लूट चोडी के लिए गटना कारित करते हैं इनके पास से लूटा हुआ लगभग 80% माल बरामत किया जा चुका है इनके पास से लूटा हुआ मुवाइल फोन, कैश, जोल्डी, एक तबंचर, दो चाकू तता एक तलवार भी बरामत की गई है इस घटा के खुलासी के लिए डियाईयो संगी, पूरी टीम को 5000 रुपाय नाम देने के घुश्ट रहती है इसमें शावेज की वाइफ रुकईया के पास से लूटी वे जोल्डी बरामत की गई जिसमें रुकईया की बिरिस्टीट की गई है अगली ख़बर के जानने के लिए देखते रहेए इंडियन टीवी न्यूज हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे इस वीजियो को शेयर ज़रूर कीजिए धन्यवाद फिर मिलते हैं अगली ख़बर के साथ